Russia vs Ukraine के बीच में जो war हो रही है उचसे इंडिया के किन sectors और किन stocks को फाइदा होगा चलिए इसको समझते हैं तो नंबर बन पे हमारा आता है Steel Sector और Steel Sector को फाइदा इसलिए होना चाहिए क्योंकि Russia कांफी सारे raw material सप्लाई करता है steel के worldwide और war के चक्कर में वो supply हो नहीं पा रही है इसी वज़े से जो raw material की supply है वो काफी जादा कम है और steel के prices इसी वज़े से बढ़ रहे हैं तो जो companies steel production में हैं like Tata Steel, JSW Steel आप ऐसे stocks को buy करना consider कर सकते हैं number 2 पे आता है हमारा oil sector अब रशिया के पास दुनिया के सबसे जादा बड़े oil reserves है और रशिया अभी third position पे आता है when it comes to oil exports और war के चक्कर में ये लोग अपना तेल भी नहीं बेच पा रहे हैं और इसी बज़े से जो crude oil के prices हैं वो अभी $110 per barrel हो गए हैं जो की बहुत जादा हैं तो जो companies oil production में हैं like Oil India Limited, Reliant Industries Limited आप ऐसे stocks को buy करना कंसरे कर सकते हैं Thank you for watching this video and subscribe to our channel to watch more videos like this